अलो जोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, तो प्लिस हमारे चैनल को लाइक, कमेंट and सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि हमें जल से जल, ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिलें, अर्य मोदू लेगिन सब्सक्राइब करने के लिए, सब्सक्र आप देख रही आईटेक्सप्राइस कंप्यूटर आप बीटेक्सप्राइस कंप्यूटर के तो इसको सबस्क्राइब की जो और अपने दोदों के साथ ज़रूर शेयर किजिए अच्छिए अगर आप एक तो आप अप्टॉटर का स्टूडन है या टीचर है या आप लेपटॉप यूज़ कर या कंप्टॉटर तो अप शौर आपको पता होगा किये जो कीबॉर्ड में विंडू की का जो बटन होता है इसका क्या कम्बिनेशन है तो अच्छी इस वीडियो में आप लोगों को पू इसके साथ यह आपको कीबॉर्ड नजर आ रहा होगा इस विंडू की के साथ आप बहुत से शौर्ट कुट की या केले कंबिनेशन बना सकते किसी भी सौफटवेयर का ठीक है विंडू की के साथ नंबर यूज़ करें जो कि आपको कीबॉर्ड स्क्रीन पे नजर आ रहा यहां तक मेरे टूल बार में 17 जो कि मैंने एट की है यहां नीचे अगर यहां पर मैं 1234 नंबर अगर विंडू की के साथ दबा के फॉर दबा दो तो हमारे पास बगएर माउस क्लिक करके हमारे पास जोए न एडॉबी ओपन हो गया ठीक है यह ओपन हो रहा है बगएर अगर अगर यह फॉर नंबर फाइब सिक्स हो बगएर क्लिक करके मैं 6 दबा देता हूँ विंडू की दबा के 6 दबा देता हूँ तो हमारे पास यह पैंट टूल ओपन हो गया तो चले निक्स स्टेप पे चलते हैं आद दूसरे स्टेप पे अगर मैं आपसे चाहूंग कि आप फुल स्क्रीन करें तो आप डारिक चले जाएंगे और इसको इस तरह मानिमाइज और इस तरह कर सकते हैं तो यहां पे मैं आपको कीबोर्ड शो करके दिखा देता हूँ यहां पे जो अपने विंडू की और यह चार एरो अगर आपको नज़र आ रहे न तो यहां पे म इस तरह बगएर माउस क्लिक करके यह हमारे पास जो है आप डाउन राइट लिफ्ट ठीक है यहां पे आप इस विंडू की की साथ यह चार एरो नज़र आ रहे इस पे आप कर सकते हैं तो उमीद है आज की यह जो विंडू की की जो शोटकट की है मैंने बता दिये तो इसक चलते हैं नेक्स स्टेप पे जो के तरी नमबर आज की जो है जो है ना त्री स्टेप पे चलते हैं तो यह भी बहुत अपवाट चीज़ है ठीक है बहूत इम्पर्टन्ट शॉटकट की अगर आपको इनका पता नहीं तो मैं बता देता हूँ यहां पे अगर मैं इनको सब को open कर दूँ ठीक है यहां पे मेरे पास ठीक है और इस तरह इसको मैं open कर ले तो ठीक है तो यहां पे मैं अगर आप से पूलिए कि आप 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 क्या करोगे तो एक एक को आप इस तरह minimize कर गए लेकिन मैं आपको जो shortcut की बता रहा हूँ बहुत important है यहां पे आपको keyboard नजर आ रहा होगा अपने simple window key और D दबाने तो यह सारे minimize हो गए ठीक है यहां पे अगर मैं window window key और D दबा देता हूँ तो यह सारे minimize हो जाते है तो चलते है next fourth step पे तो चौतर जो step है हमारे पास window explorer के लिए ठीक है यह है window explorer जो के हम जिए तर इनको यूज करते है तो इसके भी keyboard आपको नजर आ रहा होगा screen पे तो इसके लिए अपने window की E दबाना है तो यह हमारे पास यह आ जाएगा window E दबाना है दबा के E दबा देना है तो उमीद है यह tip भी आपको जोएना आपने जोएना याद रखना है दिमाग में जोएना डाल देना है या कोई note box में लिख के इस पे frictus क्या करें ठीक है तो चलते हैं next five जोएना यहाँ पे हमारे पास जो पांच वा जो step है वो है alt और tab यहाँ पे अगर आपकिसी भी चीज़ को जोएना open करना जाते हो तो आपने alt जोएना tab बटन दबा देना है ठीक है यहाँ पे मैं अगर इसको open करना चाते हूं तो इसको भी मैं open कर सकते हूं तो चलते हैं next जो six number जोएना step है उस पे चलते हो पे थह पर हमारे पात जो चटा स्टेप है वो यहां पर हैं जो कि की भुड़ को स्क्क्रीन पे नजर आ रहे होगा यहांपे प्लस माइनस को जो निशान है घर यहां पर इसको आप खोर्डूम करना हैं अउट्जूमिंग करते हैं बेक देख जा सकते तो इसको आप या उपर नीचे कर सकते हैं जो कि जूमिंग कर सकते हैं तो नेक्स टिप पर चलते हैं साथ नम्ब यहां पर हमारे पास साथ नम्ब जो स्टिप है वो है विंडो की एल यहां पर जो कि स्क्रीन पर नजर आ रहा होगी यहां पर अगर आप जो भी काम करते हैं और अपनी स्क्र फिल्टर में हो जिस चीज़ में भी हो यहां पर एक्जम्पर यहां पर मैंने यह काम चोड़ा है ठीक है तो इसको आप वैसा की वैसा ही तो आपने कंट्रोल एल दबाने तो आपका स्क्रिन लॉक हो जाएगा तो चलते हैं नेक्स टेप जो के एट नमबर है तो यहां पर हमारे पास जो एट नमबर है जो के शॉटकट की है वो है अगर आप पीछे से किसी चीज़ को डिलीड करना चाहिए तो आप सेंपर क्या करोगे बैक स् क्याजान तो यह पीचे से डिलीड हो रहा है अगर यहां पर मैं डी दबा दू तो यह धीचे न देखिआ है ठीके अगर मैं इसको दुबार अंडू कर दू तो यहां पर अगर मैं अभी बिक स्पैस दबाद हुआ तो यह जो है ना आगे वालव डीलीड कर रहा है पीघर ठीक है तो उमीद है आज के जो शॉर्ट कट के वो जरूर आप लोगों के लिए पसने होंगे अगर पसने तो लाइक शेर कॉमेंट जरूर कीजिए और मुझे अपनी रही से जरूर अगाग कीजिए तो मिलते हैं निक्स टूर में मुझे दीजिए इजाज़त अल्लाने के ब